गणेश चतुर्थी क्यों मनाई जाती है और इसकी शुरुआत कब हुई? नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, गणेश चतुर्थी हिंदुओं का एक प्रमुख त्योहार है। ये त्योहार भारत के विभिन्न भागों में मनाया जाता है, किंतु महाराष्ट्र एवं कर्नाटका में ये बड़ी ही धूमधाम से मनाया जाता है। पुराणों के अनुसार इसी दिन गणेश जी का जन्म हुआ था। गणेश चतुर्थी पर भगवान गणेश जी की पूजा की जाती है। कई प्रमुख जगहों पर भगवान गणेश की बड़ी प्रतिमा स्थापित की जाती है। इस प्रतिमा का नौ दिनों तक पूजन किया जाता है। बड़ी संख्या में आसपास के लोग दर्शन करने पहुंचते हैं। नौ दिन बाद गानों और बाजों के साथ गणेश प्रतिमा को किसी तालाब, महासागर इत्यादि जल में विसर्जित किया जाता है। इस साल भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की गणेश चतुर्थी 19 सितंबर 2023 को है। इसी दिन से गणेश चतुर्थी की शुरुआत हो रही है। वहीं इसका समापन 28 सितंबर 2023 को अनंत चतुर्थी वाले दिन होगा। इसी दिन बप्पा की मूर्ति का विसर्जन किया जाएगा। दोस्तों, सनातन धर्म के धर्म ग्रंथों के अनुसार जब महाभारत की रचना महर्षि वेद व्यास ने की, तब उन्होंने इस कार्य को पूर्ण करने के लिए महाराज गणपति देव गजानंद को याद किया। इस दौरान वहां पर भगवान गणेश प्रकट हुए और उन्होंने महाभारत की रचना करने का कार्य आरंभ किया। धर्मशास्त्र के अनुसार भगवान श्री गणेश को महाभारत की रचना का कार्य संपन्न करने में दस दिनों का समय लग गया था। लगातार दस दिनों तक लिखने के बाद गणपति जी ने महाभारत की रचना के लेखन का कार्य संपन्न किया था। इस दौरान महर्षि वेदव्यास ने गणपति के शरीर को तापमान के अनुसार नियंत्रित रखने के लिए उनके शरीर पर मिट्टी का लेप लगा दिया था। धर्मशास्त्रों के अनुसार भगवान गणेश को लगातार दस दिनों तक महाभारत की रचना करने के लिए लेखन का कार्य करना पड़ा था, जिस वजह से उनका शरीर धूल मिट्टी से भर गया और देव व्यास ने भी शरीर का तापमान नियंत्रण में रखने के लिए उनके शरीर पर मुलायम और चिकनी मिट्टी का लेप लगा दिया था। भगवान श्री गणेश ने चतुर्थी के दिन ही महाभारत की रचना करने का कार्य आरंभ किया था, लेकिन कुछ दिन बीत जाने के बाद उनके शरीर पर लगाया गया मिट्टी का लेप सूख कर गिरने लगा और भगवान श्री गणेश के शरीर का तापमान बिगड़ने लगा। ऐसा करते करते और महर्षि वेदव्यास को उनकी देखभाल करते दस दिन में महाभारत के रचना के कार्य का समापन होने के बाद महर्षि वेदव्यास ने अपने नजदीकी सरोवर में गणपति को स्नान करवाया और उनके शरीर का ताप नियंत्रित किया था। सनातन धर्म के अनुसार उसी दिन से लोग भाद्रपद की चतुर्थी को गणपति की प्रतिमा अपने घर पर लाते हैं और चतुर्थी के दिन गणपति प्रतिमा को स्थापित करते हैं, जिसके दस दिन बीत जाने के बाद अनंत चतुर्दशी के दिन भक्त हर्षोल्लास के साथ धूमधाम से गणेश विसर्जन करते हैं। भारत में गणेश विसर्जन बड़ी धूमधाम से किया जाता है। सनातन धर्म में भगवान श्री गणेश को विशेष महत्व दिया गया है। पर दोस्तों, इस पर्व की ऐतिहासिक शुरुआत कब हुई, चलिए जानते हैं। दोस्तों, गणेश चतुर्थी के त्योहार की शुरुआत एक मराठी परिवार ने 144 साल पहले की थी।
गणपति को समर्पित ये त्योहार गांव से लेकर छोटे बड़े सभी शहरों में मनाया जाता है। इस दिन लोग भगवान गणेश की स्थापना करके उनकी पूजा अर्चना करते हैं। ऐसा कहा जाता है कि गणेश उत्सव की शुरुआत अठारह सौ बानवे में लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने महाराष्ट्र में की थी। उस वक्त देश में आज़ादी की लड़ाई चल रही थी। ऐसे में बाल गंगाधर तिलक ने गणेश उत्सव के नाम पर लोगों में एकता और राष्ट्रभक्ति की भावना जागृत करने के उद्देश्य से गणेश उत्सव मनाया था। हालांकि बहुत कम लोग ये बात जानते होंगे कि इससे पहले गुजरात के पाटन शहर में रहने वाले महाराष्ट्र के एक परिवार ने अठारह सौ अठहत्तर में पाटन की गणेशवाड़ी में गणेश महोत्सव की शुरुआत की थी। पाटन शहर में रहने वाले इस मराठी परिवार ने अठारह सौ अठहत्तर में अपने घर में गणेश जी की स्थापना की थी। उस वक्त उन्होंने वडोदरा से गणेश जी की मिट्टी से बनी प्रतिमा मंगवाई थी और यह परंपरा आज भी कायम है। दोस्तों, भगवान गणेश को समर्पित ये त्योहार महाराष्ट्र में लोग बड़ी ही धूमधाम से त्योहार मनाते हैं। तो दोस्तों, आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश लिखना बिल्कुल ना भूलें।